अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक हो गए। तो आज की इस वीडियो में इंशाल्लाह हम लोग first year physics chapter number ten को जो है वो क्विकली रिवाइज करेंगे, which is about the thermodynamics. तो इस चैप्टर में हम लोग ज़्यादातर जो है वो हीट और हीट चेंजेस के बारे में जो है वो स्टडी करेंगे। ठीक है, सबसे पहले हमारे पास थर्मल इक्विलिब्रियम। अब थर्मल इक्विलिब्रियम जो है वो इसका कॉन्सेप्ट इस तरह से है कि फॉर एग्जांपल हमारे पास दो बॉडीज़ हैं, ठीक है, और दोनों का टेम्परेचर जो है वो अगर सेम है, ठीक है, अगर टेम्परेचर सेम है तो this means that कि दोनों बॉडीज जो है वो एक दूसरे को जो है वो हीट जो है वो एक्सचेंज नहीं करेंगी, मतलब इनका जो नेट एक्सचेंज ऑफ हीट है ना वो ज़ीरो होगा। तो हम बोलेंगे कि ये जो बॉडीज़ हैं ये एक दूसरे के साथ थर्मल इक्विलिब्रियम में है। ठीक है, जब हमारे पास दो बॉडीज़ होती हैं, ठीक है, एक बॉडी जो है वो थोड़ी ज़्यादा हॉट होती है और दूसरी जो है वो थोड़ी कोल्ड होती है, तो इस तरह होता है कि हीट जो है वो हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी की तरफ ट्रांसफ़र होती है। ठीक है, तो ये सिस्टम जो है वो इक्विलिब्रियम नहीं है। ठीक है, लेकिन जब हमारे पास दो बॉडीज़ उनका टेम्परेचर सेम हो, ठीक है, उनमें net net exchange of heat जो है वो ज़ीरो हो, तो हम लोग कहते हैं कि these bodies are in thermal equilibrium. फिर इस पॉइंट में उसने लिखा कि अगर हम लोग इन्हीं दो बॉडीज़ को जो है वो जो कि थर्मल इक्विलिब्रियम है इनको हम लोग जो है वो for the long period of time जो है वो आपस में कॉन्टैक्ट में रखें, तो हमारे पास उसके बाद जो टेम्परेचर अटेन होगा तो उसे हम लोग जो है वो इक्विलिब्रियम टेम्परेचर बोलेंगे। ठीक है, फिर उसके बाद उसने टेम्परेचर को डिफाइन किया, कहता है कि temperature of the body is the physical property that determines whether the whether the body is in thermal equilibrium और नॉट. ठीक है, और बेसिकली टेम्परेचर जो है basically it is the property that determines the direction of heat flow. ठीक है, <clears throat> हीट हमेशा जो है वो हॉट बॉडी से जो है वो कोल्ड बॉडी की तरफ जो है मूव करती है। तो ये जो डायरेक्शन ऑफ हीट फ्लो है ना, ये हम लोग बेसिकली टेम्परेचर से जो है वो डिटरमाइन करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास work, sorry heat and work. अब हीट एंड वर्क जो है वो ये दोनों जो है वो एनर्जी की फॉर्म्स हैं, ठीक है, और उनका यूनिट भी जो है वो सेम होता है, सेम यूनिट। अगर यूनिट सेम है ना तो इनकी डायमेंशन भी जो है वो सेम ही होगी। फिर उसके बाद उसने हीट को डिफाइन किया, कहता है कि something that flows from the hotter to the cooler body till the temperature of the both bodies become equal. ठीक है, तो उसे हम लोग जो है वो हीट कहते हैं। तो उसने बोला कि मेरे पास ये जो हीट एंड वर्क है ना, ये दोनों जो है वो फॉर्म्स ऑफ एनर्जी हैं और ये दोनों जो है वो बॉडी के टेम्परेचर को जो है वो इंक्रीज़ करती हैं। ठीक है, आप लोगों को सम टाइम एमसीक्यू आ जाता होता है कि आप लोग बताओ, I think ये किसी प्रैक्टिस टेस्ट के अंदर मैंने दिया भी था ये एमसीक्यू कि लाइक वो कौन से ऐसे फंक्शंस हैं या फिनोमिनास हैं जिनके थ्रू हम लोग जो है वो किसी भी बॉडी के टेम्परेचर को जो है वो इंक्रीज़ कर सकते हैं, तो हीट एंड वर्क है। ठीक है, फिर यहाँ पे उसने एक पॉइंट लिखा, कहता है कि हमारे पास जो वर्क है ना basically it is directly proportional to Q, मतलब हीट हमारे पास जितनी ज़्यादा होगी, हीट क्वांटिटी ऑफ हीट जो है वो जितनी ज़्यादा होगी उतना ज़्यादा जो है वो वर्क परफॉर्म्ड होगा। So we can say that work is directly proportional to heat. अब यहाँ से अगर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल के साइन को हम लोग हटाएं तो हमारे पास कौन सा कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी आएगा, W is equal to J Q. अब ये जो जे है ना basically it represents the mechanical equivalent.
जिसे हम लोग जाउल कांस्टेंट भी जो है वो कह सकते हैं। अगर आप लोगों से क्वेश्चन करें कि आप लोग जाउल कांस्टेंट को फाइंड करो तो आप लोग इस रिलेशन को यूज़ करोगे कि W is equal to J Q, और यहाँ से जाउल कांस्टेंट ये है, so J is equal to W divided by Q. तो आप लोग इस रिलेशन को यूज़ करते हुए आ, किसे मैकेनिकल इक्विवेलेंट को या जाउल कांस्टेंट को जो है वो फाइंड कर सकते हो। तो जाउल कांस्टेंट को या मैकेनिकल इक्विवेलेंट को हम लोग कैसे डिफाइन करते हैं? कहता है कि it is the ratio of work done in joules to the heat produced in calories is called as mechanical equivalence of the heat. और वन कैलोरी हमारे पास 4.18 जाउल्स की इक्वल होती है। अगर एमसीक्यू में आप लोगों से पूछे कि इसकी वर्क एंड हीट की यूनिट क्या है, तो वर्क एंड हीट की यूनिट जो है वो जाउल है, ठीक है। लेकिन आप, आप लोगों से अगर क्वेश्चन करें कि इसकी यूनिट क्या है, जो हमारे पास जाउल कांस्टेंट है या मैकेनिकल इक्विवेलेंट है, तो आप लोग देख सकते हो कि हमारे पास रिलेशन क्या था, W is equal to J Q, J की हम लोगों ने यूनिट फाइंड करनी है, J is equal to W divided by Q. अब वर्क की भी यूनिट हमारे पास जाउल है, ठीक है, और इसकी भी जाउल है, हीट की भी, सो जाउल जाउल कैंसिल हो गए, इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि हमारे पास जो मैकेनिकल इक्विवेलेंट है या जो हमारे पास जाउल कांस्टेंट है उसका जो है वो कोई भी यूनिट जो है वो नहीं है, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू पॉइंट है। आप लोगों से क्वेश्चन कर सकते हैं कि what is the unit of joule constant. Next हमारे पास इंटरनल एनर्जी। तो हमारे पास किसी भी सिस्टम के अंदर जितनी भी एनर्जीज होती हैं, चाहे वो काइनेटिक एनर्जी है या पोटेंशियल एनर्जी है, उनके सम को हम लोग जो है वो इंटरनल एनर्जी कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास थर्मोडायनामिक सिस्टम्स। तो हम लोग प्रेशर, वॉल्यूम एंड टेम्परेचर को जो है वो थर्मोडायनामिक्स वो कहते हैं, थर्मोडायनामिक वेरिएबल्स, ठीक है। जब यही थर्मोडायनामिक्स वेरिएबल्स मिलकर कोई सिस्टम बनाते हैं तो उसे हम लोग थर्मोडायनामिक सिस्टम बोलते हैं, ठीक है। ये सिंपल सिंपल सी डेफिनेशन है, यहाँ से कोई एमसीक्यू नहीं आते। नेक्स्ट उसने बताया कि क्लोज सिस्टम कौन सा होता है, ओपन सिस्टम कौन सा होता है। क्लोज सिस्टम में हमारे पास जो है वो हीट ट्रांसफ़र जो है वो नहीं होती, ठीक है, क्योंकि ये क्लोज सिस्टम है। ओपन सिस्टम में हीट ट्रांसफ़र जो है वो होती है। फिर इसके अलावा हमारे पास एक ऐसा सिस्टम भी होता है जिसको हम लोग आइसोलेटेड सिस्टम कहते हैं। तो आइसोलेटेड सिस्टम में जो है वो आ, हीट के साथ साथ मैस भी जो है वो ट्रांसफ़र नहीं होता, ठीक है, तो हम लोग आइसोलेटेड सिस्टम कहते हैं। फिर वो कहता है कि mathematical relation between the volume, pressure and temperature is known as equation of state of system, जिसे आप लोगों ने जनरल गैस इक्वेशन का भी नाम दिया था केमिस्ट्री के अंदर, जो कि हमारे पास P V is equal to N R T, ठीक है। तो ये एक वाहिद ऐसा रिलेशन है जो कि जो है जितने भी हमारे पास थर्मोडायनामिकल वेरिएबल्स हैं, प्रेशर हो गया, वॉल्यूम हो गया, टेम्परेचर हो गया, उनको एक दूसरे के साथ कोरिलेट करता है, ठीक है। अब यहाँ पे ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स। तो first law of thermodynamics based upon the law of conservation of energy. First law of thermodynamics हमारे पास जो मैथमेटिकल रिलेशन है वो ये है, delta Q is equal to delta U plus delta W. अब यहाँ पे डेल्टा यू जो है basically it represents the internal energy, delta Q जो है वो हीट को रिप्रेजेंट कर रहा है और डेल्टा डब्ल्यू जो है वो ये वर्क को रिप्रेजेंट कर रहा है।
अब यहाँ पे आके आप लोगों के पास कुछ कन्वेंशनल साइंस हैं, ये आप लोगों ने याद करने हैं। कहते हैं कि हमारे पास जब भी हीट जो है वो ये इंटर है, ठीक है, इंटर द सिस्टम, तो हमारे पास जो डेल्टा क्यू है वो पॉजिटिव होगा। लेकिन अगर यही हीट जब लीव करेगी किसी सिस्टम को तो हमारे पास जो डेल्टा क्यू है वो नेगेटिव होगा। अब अगर डेल्टा यू हमारे पास जो है उस पर क्या किस तरह का अफेक्ट होगा, अगर हमारे पास चाहे वो किसी भी सिस्टम का टेम्परेचर जो है वो राइज करता है, ठीक है, हमारे पास जो डेल्टा यू होगा ना वो पॉजिटिव होगा। लेकिन अगर किसी सिस्टम का टेम्परेचर जो है वो डिक्रीज़ होता है ना तो हमारे पास जो डेल्टा यू है वो नेगेटिव होगा, ठीक है। तो ये चार कन्वेंशनल साइंस हैं, ये आप लोगों ने जो है वो लाजमी जहन में रखने हैं। आप लोगों से क्वेश्चन कर सकता है कि अगर हीट जो है वो सिस्टम के अंदर इंटर हो रही है तो डेल्टा क्यू जो है वो पॉजिटिव होगा, नेगेटिव होगा, ज़ीरो होगा, क्या होगा? अगर वो लीव कर रहा है तो फिर क्या होगा? अगर आ, किसी भी सिस्टम का टेम्परेचर इंक्रीज़ हो रहा है तो डेल्टा यू क्या होगा, अगर डिक्रीज़ हो रहा है तो डेल्टा यू क्या होगा, ठीक है। तो ये चार चीज़ें आप लोगों ने इनको जो है वो लाजमी जहन में रखना है। <clears throat> अच्छा, फर्स्ट लॉ जो है वो बेसिकली ये तीन चीज़ों को जो है वो रिलेट करवाता है, या हम लोग कह सकते हैं कि तीन आइडियाज़ को जो है वो रिलेट करवाता है। एक तो ये उसने बोला कि इंटरनल एनर्जी जो है वो ये एक स्टेट वेरिएबल है। उसने बोला कि हमारे पास ये जो फर्स्ट लॉ है ये basically law of conservation of energy पे जो है वो बेस करता है, और उसने ये कहा कि हमारे पास हीट और एनर्जी जो है वो सेम ही चीज़ है, ठीक है। देखो जब भी हमारे पास किसी भी किस्म का साइक्लिक प्रोसेस हुआ ना तो उस केस में हमारे पास डेल्टा क्यू जो है वो और डेल्टा डब्ल्यू के जो है वो इक्वल हो जाएगा। मतलब जितनी ज़्यादा हम लोग सिस्टम को हीट देंगे वो सारी हीट जो है वो वर्क डन में कन्वर्ट होती जाएगी। क्यों? क्योंकि हमारे पास जो साइक्लिक प्रोसेस होते हैं उसमें हमारे पास जो डेल्टा यू होता है ना वो ज़ीरो होता है, ठीक है। तो आप लोगों के पास रिलेशन किस तरह से है फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स का, delta Q is equal to delta U plus delta W. अब डेल्टा यू ज़ीरो है तो हम लोग लिख सकते हैं कि delta Q is equal to delta W. मतलब जितनी हम लोग हीट देंगे सिस्टम को तो वो सारी की सारी हीट जो है वो वर्क डन में कन्वर्ट होती जाएगी, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारे पास applications of first law of thermodynamics. तो उसके लिए जो है वो एक टेबल जो है वो उस एक टेबल में जो है वो सारी चीज़ों को समराइज़ कर दिया है। सबसे पहले हमारे पास आइसोबैरिक प्रोसेस। आइसोबैरिक प्रोसेस में जो है प्रेशर जो है वो कांस्टेंट होता है या ज़ीरो होता है। उसके बाद हमारे पास आइसोकोरिक प्रोसेस। आइसोकोरिक में हमारे पास जो है वो जो वॉल्यूम होता है ना डेल्टा वी वो कांस्टेंट होता है या ज़ीरो होता है। आइसोथर्मल जो है वो नेम से इंडिकेट कर रहे हैं, इसमें हमारे पास जो है वो जो हीट है या टेम्परेचर है वो जो है कांस्टेंट होता है, ठीक है, या इंटरनल एनर्जी भी हम लोग कह सकते हैं। इसके बाद हमारे पास एडियाबैटिक प्रोसेस है। एडियाबैटिक प्रोसेस में हमारे पास जो है वो डेल्टा क्यू जो है वो ये कांस्टेंट होता है, ठीक है। फिर उसके बाद आप लोगों को नेक्स्ट कॉलम में जो है वो उसने पीवी ग्राफ्स दिए हुए हैं। आप लोगों से क्वेश्चन कर सकता है कि आइसोबैरिक प्रोसेस का ग्राफ कैसा होता है, स्ट्रेट होता है, वर्टिकल होता है, हॉरिजॉन्टल होता है, कर्व्ड होता है, किस तरह से होता है, तो ये ग्राफ्स आपको पता हो, ठीक है। उसके बाद उसने जो है वो इन्हीं चीज़ों को यूज़ करते हुए कि हमारे पास किस प्रोसेस में कौन सी चीज़ कांस्टेंट होती है, कौन सी चीज़ मतलब ज़ीरो होती है, तो फिर इन चीज़ों को यूज़ करते करते उसने जो है वो हीट फाइंड की है, वर्क फाइंड किया है, फर्स्ट लॉ के मुताबिक इन चीज़ों को बताया। तो आप लोगों ने इस टेबल को जो है वो लाजमी याद करना है, यहाँ से एम सी क्यू आने के चांसेस होते हैं। इसके अलावा आप लोगों ने एक और काम करना है कि आप लोगों ने बुक कंसल्ट करनी है और बुक में से जो है वो इन तमाम प्रोसेस के जो है वो कुछ ना कुछ एग्जाम्पल्स आप लोगों ने अपने जहन में रख लेनी है। जिस तरह फॉर एग्जाम्पल आप लोगों से क्वेश्चन कर सकता है कि bursting of tyre is an example of which process, adiabatic, isobaric, isochoric, isothermal, तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो मतलब इस तरह से भी इन एप्लीकेशन से एमसीक्यूज आ सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास molar specific heat of the gas. अब इसको उसने फर्स्ट ऑफ ऑल डिफाइन किया, कहता है कि specific heat is the quantity of heat required to raise the temperature of one kilogram of the substance by one kelvin, ठीक है। तो समटाइम्स आप लोगों को जो है वो स्पेसिफिक हीट की या मोलर स्पेसिफिक हीट की डेफिनेशन एग्जाम में पूछी जाती है, तो उस वक्त स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं। तो जब भी आप लोगों को वन के जी की बात करें ना, सिर्फ वन के जी की, ठीक है, तो आप लोगों ने बोलना है कि it is the definition of specific heat. लेकिन अगर आप लोगों को स्टेटमेंट में वन मोल जो है वो दिखाई दे दे, तो आप लोगों ने बोल, बोलना है कि it is the definition of molar specific heat, ठीक है। तो इसके लिए हमारे पास रिलेशन इस तरह से है कि हमारे पास delta Q is directly proportional to N delta T, ठीक है। अब अगर यहाँ से हम लोग प्रोपोर्शनैलिटी के साइन को रिमूव करें तो हमारे पास सी एम आ जाएगा। सी एम क्या है? It is the molar specific heat या molar specific heat capacity. So हम लोग इसको पुट करते हैं, delta Q is equal to हमारे पास आ जाएगा C M N delta T. तो अब आप लोग इसमें से सी एम की वैल्यू फाइंड कर सकते हो, मतलब आप लोग मोलर स्पेसिफिक हीट फाइंड कर सकते हो इस रिलेशन से। तो मोलर स्पेसिफिक हीट फाइंड करने के लिए आप लोग क्या करोगे कि C M is equal to delta Q divided by N delta T आ जाएगा, ठीक है। तो आप लोग इस रिलेशन को यूज़ करते हुए जो है वो मोलर स्पेसिफिक हीट फाइंड कर सकते हो। और इसका यूनिट हमारे पास जो है वो जूल पर मोल पर केल्विन होता है, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट है, ये रिलेशन भी इंपॉर्टेंट है और इन दोनों की डेफिनेशंस भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखो हम लोगों ने ऊपर एक रिलेशन लिखा था कि delta Q is equal to C M N delta T ना। अब यहाँ पे हमारे पास ये जो है ये मोलर स्पेसिफिक हीट को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। लेकिन अगर हम लोग जो है वो कांस्टेंट वॉल्यूम पर molar specific heat of the gas की बात करेंगे तो हम लोग इस सी एम की जगह जो है वो सी we introduce करेंगे, क्योंकि हम लोग कांस्टेंट वॉल्यूम की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो हमारे पास ये रिलेशन बन जाएगा delta Q is equal to C V N delta T, ठीक है। यहाँ से आप लोग सी वी को फाइंड कर सकते हो। अगर हम लोग जो है वो कांस्टेंट प्रेशर की बात करें तो हमारे पास ये रिलेशन बन जाएगा delta Q is equal to C P N delta T, ठीक है। अब इस रिलेशन को अगर हम लोग जो है वो थोड़ा मॉडिफाई करें, अगर हम लोगों ने सी we find करना हो, constant volume molar specific heat find करनी हो, तो हम लोग इस रिलेशन को लिख सकते हैं C V is equal to delta Q divided by N delta T, ठीक है। और अगर हम लोग सी पी फाइंड करना हो इस रिलेशन तो हम लोग C P is equal to, बाकी सेम रिलेशन होगा, delta Q is equal to N delta T, ठीक है। जस्ट ये चीज़ें चेंज हो जाएंगी। तो आप लोगों ने इन रिलेशंस को याद करने, हो सकता है कि इसमें से न्यूमेरिकल टाइप एमसीक्यू आ जाए। इसके अलावा हमारे पास एक और रिलेशन है कि अगर हम लोग जो है वो molar specific heat at constant pressure को माइनस करें molar specific heat at constant volume, तो हमारे पास यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट आर के इक्वल आता है, ठीक है। और इस आर की वैल्यू हमारे पास कितनी होती है, eight point three one five, three one five joule per mole, ठीक है, पर कैल्विन। तो ये रिलेशन भी इंपॉर्टेंट, आप लोगों ने इसको भी जहन में रखना है। हो सकता है कि आप लोगों को जो है सी पी की वैल्यू दे और आपसे बोले कि सी वी फाइंड करो, तो आप लोग सी वी फाइंड कर सकते हो क्योंकि आर की वैल्यू तो कांस्टेंट है, तो दो वैल्यूज़ आपको ऑलरेडी गिवन है, तो आप लोग तीसरी फाइंड कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से इसमें से न्यूमेरिकल बेस्ड एमसीक्यू आ सकता है। इसके बाद हमारे पास रिवर्सिबल एंड इरिवर्सिबल प्रोसेसेस, इसको मैं डिफाइन तो नहीं करूँगा, ये आप लोग खुद डिफाइन कर सकते हो। ऑब्वियसली हम लोग इनकी एग्जाम्पल्स देखते हैं, ठीक है। हमारे पास जो लिक्विफिकेशन होता है, इवेपोरेशन होता है किसी भी सब्सटेंस का, ठीक है, तो ये रिवर्सिबल प्रोसेसेस होते हैं। बाकी यहाँ पे और कोई एमसीक्यू पॉइंट नहीं है, जस्ट उसने रिवर्सिबल एंड इरिवर्सिबल की डेफिनेशंस लिखी हुई है, ठीक है। जो प्रोसेस रिवर्स हो जाता है उसे हम लोग रिवर्सिबल कहते हैं, जो रिवर्स नहीं होता वो इरिवर्सिबल प्रोसेस कहलाता है। तो ये बच्चों वाली चीज़ें हैं। नेक्स्ट हमारे पास हीट इंजन। तो हीट इंजन जो है वो बेसिकली ये ऐसी डिवाइस है जो कि हीट एनर्जी को मैकेनिकल वर्क में जो है वो कन्वर्ट करती है। इसकी एग्जांपल हमारे पास स्टीम इंजन है, पेट्रोल इंजन है, डीजल इंजन है, ठीक है। ये तीनों जो है वो इसकी एग्जांपल्स हैं। और हमारे पास जो हीट एनर्जी है ना, ये बेसिकली ये हीट एनर्जी को जो है वो कन्वर्ट करती है किसमें, मैकेनिकल वर्क में, ठीक है। उसके बाद आगे ये हीट इंजन में जस्ट उसकी उस, उसने एक्सप्लेनेशन लिखी है, उसका वर्किंग प्रिंसिपल लिखा है और उसको बताया कि किस तरह से काम करता है। तो इसमें किसी भी किस्म का एमसीक्यू पॉइंट नहीं है, जस्ट थ्योरीज हैं, आप लोग इनको जो है वो अगर पढ़ना चाहते हो तो खुद पढ़ लो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास थर्मल एफिशिएंसी है, इसका यहाँ पे एक रिलेशन है कि thermal efficiency is equal to work done divided by heat absorbed, ठीक है। और कहता है कि अगर हमारे पास temperature of low temperature reservoir जो है वो ज़ीरो हो तो एफिशिएंसी जो है वो हंड्रेड परसेंट होगी। बाकी यहाँ पे और कोई एमसीक्यू पॉइंट नहीं है। नेक्स्ट हमारे पास सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स। अब second law of thermodynamics basically it is the generalised form of law of conservation of energy, ठीक है। अब ये लॉ हमें ये बताता है कि जो हीट और हमारे पास मैकेनिकल वर्क है ना, ये आपस में इंटर कन्वर्टेबल होते हैं, ठीक है। एक तो ये जनरलाइज्ड फॉर्म है law of conservation of energy की, दूसरी चीज़ ये उसने बोला है कि हीट और मैकेनिकल वर्क जो है ये आपस में इंटर कन्वर्टेबल होते हैं। उसके बाद इस लॉ की जो है वो दो स्टेटमेंट्स हैं, ठीक है। तो हम उन दोनों स्टेटमेंट्स को देखते हैं कि वो क्या कहती हैं। पहली स्टेटमेंट जो है वो लॉर्ड कैल्विन ने जो है वो दी थी। उसने कहा कि it is impossible to construct a heat engine operating in a cycle which takes the heat from the heat source at the higher temperature and performs an equal amount of the work without rejecting any heat to the heat sink at the low temperature.
तो पहली स्टेटमेंट ये थी, लॉर्ड केल्विन ने ये बोला था कि कहता है कि हम लोग इस तरह का हीट इंजन कंस्ट्रक्ट कर ही नहीं सकते जो कि किसी भी हायर टेम्परेचर के सोर्स से जो है वो हीट को ले और इक्वल अमाउंट ऑफ वर्क जो है वो परफॉर्म करे, ठीक है, किसी भी हीट को विदाउट रिजेक्ट किए हुए। तो कहता है कि हम लोग इस तरह का इंजन कंस्ट्रक्ट कर ही नहीं सकते, ठीक है। तो ये लॉर्ड केल्विन की स्टेटमेंट थी, ठीक है। उसके कहने का मतलब ये था कि हमारे पास जो वर्क डन होता है ना वो हमेशा जो है वो लेस देन होता है इनपुट और the efficiency of the heat engine is always less than hundred. मतलब हमारे पास एफिशिएंसी हंड्रेड परसेंट हो ही नहीं सकती। हम लोग इस तरह का हीट इंजन कंस्ट्रक्ट कर ही नहीं सकते जो कि जितनी भी हीट ले उसको वर्क डन में कन्वर्ट कर ले। कहता है कि इट इज़ इम्पॉसिबल। नेक्स्ट हमारे पास स्टेटमेंट है रुडलोफ क्लॉसियस स्टेटमेंट। तो इसने ये बोला था, देखो नॉर्मली हमारे पास क्या होता है, हॉट बॉडी से हीट फ्लो करके कोल्ड बॉडी में जाती है। तो इसने उसी स्टेटमेंट को बोला, कहता है कि हमारे पास कोल्ड बॉडी से जो है वो हीट फ्लो करके जा ही नहीं सकती हॉट बॉडी की तरफ। मतलब हीट हमेशा जो है वो हॉट बॉडी से कोल्ड बॉडी में जाती है, कोल्ड बॉडी से हॉट बॉडी में हीट फ्लो नहीं करती। ये वही कॉन्सेप्ट है कि कोई भी चीज़ हो वो हमेशा जो है वो हायर से लोअर की तरफ जाती है, ठीक है, लोअर से हायर की तरफ नहीं आ सकती। अगर आती भी है तो उसको कोई ना कोई वर्क परफॉर्म करना पड़ेगा, ठीक है। Without the expenditure of the work heat जो है वो कोल्ड बॉडी से हॉट बॉडी की तरफ नहीं जा जाएगी। अब यहाँ पे उसने first and second law of thermodynamics के कुछ डिफरेंशिएटिंग फैक्टर्स बताए हैं। कहते हैं कि first law of thermodynamics tells us about the equivalence of the heat and work, ठीक है। उसने बोला कि हमारे पास फर्स्ट लॉ ने बोला कि हीट एंड वर्क जो है वो इक्वलेंट है एक दूसरे के। सेकंड लॉ ने ये बोला कि हम लोग इनको जो है वो कन्वर्ट कर सकते हैं या आपस में इंटरचेंजेबल है। फर्स्ट लॉ ने ये बोला कि it is forbids getting more work out of the engine than, ये देन है, ठीक है, then the heat into it. लेकिन सेकंड लॉ ने हमें ये बोला कि जितनी हीट एब्जॉर्ब होगी वर्क डन हमेशा उससे कम होगा, उससे लेस होगा। हम लोग उसके इक्वल वर्क डन या उससे ग्रेटर वर्क डन परफॉर्म नहीं कर सकते कभी भी, ठीक है। जितनी हीट जो है वो सिस्टम के अंदर एब्जॉर्ब्ड होगी उस हीट से भी कम हमारे पास जो है वो वर्क डन जो है वो होगा, ठीक है। जबकि फर्स्ट लॉ ने ऐसा नहीं कहा था, क्योंकि हमारे पास ये जो कार्नोट इंजन था ना, कार्नोट हीट इंजन था, ये बेसिकली आइडियलाइज्ड हीट इंजन था, ठीक है। इसमें मतलब हीट लॉसेस जो है वो उन्होंने कहा था कि नहीं होती। अगर हीट लॉसेस नहीं होती तो उस इसकी इंजन की एफिशिएंसी जो है वो हंड्रेड परसेंट है। लेकिन हमारे पास जो एक्चुअल हीट इंजन होता है ना उसकी एफिशिएंसी हमेशा जो है वो हंड्रेड से जो है वो कम होती है, ठीक है, हंड्रेड परसेंट हो ही नहीं सकती। तो इसने यहाँ पे ये स्टेटमेंट लिखी है कि efficiency of the actual heat engine is always less than the Carnot heat engine. Carnot heat engine आपको इसको जो है वो आइडियल हीट इंजन समझ लो, ठीक है, जिसकी एफिशिएंसी हंड्रेड परसेंट है, जो कि आइडियलाइज्ड हम लोगों ने बात भी की, ठीक है।
फिर उसके बाद आप लोगों के पास कार्नट साइकिल में यहाँ पे दो पॉइंट्स हैं। एक में कहता है कि हमारे पास जो है वो अमाउंट ऑफ हीट एब्जॉर्ब कितनी हुई है वो देखने के लिए हम लोग क्यू वन से क्यू टू को जो है माइनस करेंगे, जो हमारे पास आंसर आएगा तो वो एब्जॉर्ब्ड हीट होगी। उसके बाद उसने एफिशिएंसी का बताया कि एफिशिएंसी कैसे कैलकुलेट करनी है, तो उसका रिलेशन है, तो ये आप लोगों ने देख लेना है। नेक्स्ट है हमारे पास रेफ्रिजरेटर। अब रेफ्रिजरेटर जो है वो इसमें इतने खास एम सी क्यू पॉइंट्स नहीं है, लेकिन कहता है कि ये एक ऐसी डिवाइस है, ठीक है, जिसको हम लोग यूज़ करते हैं फॉर द कूलिंग पर्पस या हीट को या टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है, तो उसे हम लोग रेफ्रिजरेटिंग मशीन या रेफ्रिजरेटर कहते हैं, ठीक है। लेकिन कहते हैं कि अगर हम लोग इसी रेफ्रिजरेटर को जो है वो यूज़ करें कूलिंग पर्पज़ के लिए समर्स में तो उसे हम लोग जो है वो रेफ्रिजरेटर कहते हैं। और अगर हम लोग इसी रेफ्रिजरेटर को जो है वो यूज़ करते हैं for the heating purposes in the winters तो उसे हम लोग जो है वो हीट पंप कहते हैं, ठीक है। इसका जो वर्किंग सब्सटेंस होता है उसको हम लोग रेफ्रिजरेंट कहते हैं और इसमें जो चीज़ वर्क परफॉर्म कर रही होती है इसे हम लोग कंप्रेसर कहते हैं, ठीक है। बाकी इसमें और कोई एमसीक्यू पॉइंट नहीं है। उसके बाद हमारे पास है जी एंट्रोपी। एंट्रोपी को हम लोग जो है वो डेल्टा एस से रिप्रेजेंट करते हैं। अब डेल्टा एस जो है बेसिकली ये क्या है, एंट्रोपी। एंट्रोपी को हम लोग बेसिकली कहते हैं कि ये किसी भी सिस्टम का अगर हम लोगों ने डिसऑर्डर या फॉल्ट को मेजर करना हो तो हम लोग उसके लिए एंट्रोपी का लफ्ज़ यूज़ करते हैं, ठीक है। डेल्टा एस से रिप्रेजेंट करते हैं। Delta S is equal to delta Q divided by T, ठीक है। तो ये एंट्रोपी का रिलेशन है, आप लोगों ने इसको जहन में रखना है। फिर कहते हैं कि अगर हम लोग सिस्टम के अंदर हीट को ऐड करते हैं तो हमारे पास जो एंट्रोपी होगी ना वो पॉजिटिव होगी। अगर हम लोग हीट को रिमूव करते हैं तो एंट्रोपी जो है वो नेगेटिव हो जाएगी। कहते हैं कि हमारे पास ये जो नेट एंट्रोपी होती है ना ये हमेशा जो है वो इंक्रीज़ ही होती है, डिक्रीज़ नहीं होती। तो उसके बाद उसको कहते हैं कि it is defined as the measure of disorder of the system. ये हम लोग ऑलरेडी जो है वो डिस्कस डिफाइन कर चुके हैं, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे उसने एक पॉइंट लिख के कहता है कि it is observed that in all the natural process the energy tends to pass from the more useful form to the less useful form. तो इसे हम लोग जो है वो डिग्रेडेशन ऑफ एनर्जी कहते हैं। अब नेक्स्ट है हमारे पास conversion of the temperature on different scales. देखो हमारे पास टेम्परेचर को हम लोग मेजर करते हैं, सेंटीग्रेड में मेजर करते हैं, फ़ॉरेनहाइट में भी मेजर करते हैं, इसके अलावा जो है वो केल्विन स्केल पे भी मेजर करते हैं। तो इन वैल्यूज़ को आप लोग जो है वो इंटर कन्वर्ट कैसे कर सकते हो एक स्केल से दूसरे स्केल पे। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि आप लोगों ने जो है वो सेंटीग्रेड को जो है वो केल्विन स्केल पे जो है वो कैसे कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो एक रिलेशन है हमारे पास K is equal to C plus two seventy three. अगर आप लोगों को स्टेटमेंट में वैल्यू जो है वो सेंटीग्रेड में गिवन है, वो आपसे कहता है कि आप लोग इसे केल्विन में कन्वर्ट करो, तो जस्ट सिंपल आप लोगों ने क्या करना है कि उस वैल्यू में टू सेवेंटी थ्री को जो है वो प्लस कर देना है, ठीक है। तो आप लोग फिर इस रिलेशन को यूज़ करोगे। लेकिन अगर आप लोगों को वैल्यू जो है वो केल्विन में गिवन है और वो कहता है कि आप लोग इसको सेंटीग्रेड में फाइंड करो, तो फिर आप लोगों ने इस रिलेशन को जो है वो चेंज कर देना, ठीक है, इसको मतलब अरेंज कर लेना है। तो आप लोग लिख ले, लिख लोगे कि C is equal to K minus two seventy three, ठीक है। तो अगर आपको स्टेटमेंट में जो है वो सेंटीग्रेड में रीडिंग गिवन है तो फिर आप लोग इस रिलेशन को यूज़ करोगे। अगर आप लोगों को वैल्यू जो है वो केल्विन में गिवन है और आप लोगों से सेंटीग्रेड में पूछ रहा है तो फिर आप लोग इस रिलेशन को यूज़ करोगे, ठीक है। तो आप लोग इस एक रिलेशन को याद कर लो, फिर आप लोग इसको खुद ही जो है वो अरेंज कर सकते हो, ठीक है, अकॉर्डिंग टू your statement. फिर उसके बाद हम लोग देख लेते हैं कि आप लोगों ने सेंटीग्रेड को फ़ारेनहाइट में कैसे कन्वर्ट करना है या फ़ारेनहाइट को जो है वो सेंटीग्रेड स्केल पे जो है वो कैसे कन्वर्ट करना है। तो उसके लिए रिलेशन हमारे पास इस तरह से है कि F is equal to nine by five, ठीक है, centigrade scale reading plus thirty two, ठीक है। अगर आप लोगों को टेम्परेचर जो है वो सेंटीग्रेड में गिवन है और वो कहते हैं कि आप लोग उसको फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करो, ठीक है, तो आप लोग फिर इस रिलेशन को यूज़ करोगे। लेकिन अगर आप लोगों को वैल्यू जो है फ़ारेनहाइट में गिवन है और वो कहता है कि आप लोग सेंटीग्रेड स्केल रीडिंग फाइंड करो, तो फिर आप लोग इसी रिलेशन को जो है वो अरेंज कर लोगे, ठीक है। तो अगर हम लोग इसी रिलेशन को जो है वो अरेंज करें सेंटीग्रेड के लिए तो हमारे पास ये क्या बन जाता है, देखो हमारे पास क्या है, F is equal to nine by five C plus thirty two, ये थर्टी टू इधर आकर माइनस हो जाएगा, एफ माइनस थर्टी टू, ठीक है, is equal to nine by five C. अब यहाँ पे फाइव डिवाइड हो रहा है, उधर आके मल्टीप्लाई होगा, और यहाँ पे नाइन जो है वो यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, उधर आके डिवाइड हो जाएगा, तो ये बन जाएगा F minus thirty two five by nine, ठीक है, इज इक्वल टू सी। तो आप लोग इस तरह से इक्वेशन को अरेंज करके अपने लिए डिफरेंट रीडिंग्स या अकॉर्डिंग टू your statement आप लोग इनको जो है वो फाइंड कर सकते हो। ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एक कदम सी क्यू लाजमी आता है, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोग देखते हैं कि फ़ारेनहाइट को केल्विन में कैसे कन्वर्ट करना है या केल्विन को फ़ारेनहाइट में कैसे कन्वर्ट करना है। उसके लिए रिलेशन है हमारे पास एफ इज़ इक्वल टू उस तरह से नाइन बाई फाइव, ठीक है, Kelvin scale reading minus four fifty nine point four, ठीक है। तो ये रिलेशन आप लोग इसको यूज़ करके जो है वो फ़ारेनहाइट को केल्विन में और केल्विन को फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट कर सकते हो। तो इसको भी आप लोगों ने जहन में रखना है। तो ये था आप लोगों के पास चैप्टर नंबर टेन, ठीक है, थर्मोडायनामिक्स। उम्मीद है कि आप लोगों ने काफ़ी कुछ सीखा होगा।